सत्रा प्रत्याशी थे जिनके तेईस फॉर्म्स थे और आज तीन ने नाम वापस लिया है जिनमें असलम खान और देविंद्र सिंग जी और धरम सिंग जी इन तीनों ने अपने नाम वापस लिये हैं और अब कुल चौदर प्रत्याशी है सिंबल सभी को दे दिये गए हैं और सभी को अपने प्रेटेंस के साफ से सिंबल दे नेशनल पाटी इसके सिंबल अल्रेडी अलॉटेट होता है तो उनको उसी साफ से देखे मैंने क्या दो जगे से नमानकर किया है रासमंद और अजमेर से हैं तो मेरी थोड़ी चुनाई व्यवस्ता ये डगमगा रही थी इस कारण से मैं रासमंद से चुनाऊ लड़ रहा हूं और अजमेर का फॉम मैंने वापस लिया है कोईकि प्रस्तानी बैट ट्रीटी मेनेजमेंट की और वही बात अजमेर के लिए तो अजमेर के लिए मेरी लड़ाई लगातार जारी रहेगी चाहिए भाजपा हो चाहिए कांग्रेस हो जो भी ब्रस्टाचार करेगा जो भी अजमेर के लिए काम नहीं करेगा हम बराबर उनका डो जगे से रासमंद को चुना है और रासमंद से मैं चुनाओं लड़ रहा हूं इसलिए मैं ने मेरा अजमेर का फोमरे डोल लिया है लेकिन आज मैने उठा लिया वापस यह हमारे कांग्रेस के युवा नेता है वाजिद भाई जो हमारे बड़े भाई हैं, हमारी संगठन के और पार्टी के ही कोई, हमारे आप से एक दो कोई छोटे मोटे इशू थे, तो आजित भाई आये, रामचंदर जी की तरफ से, और हमारी बैट के बात हो गई, इसलिए फिर मैंने मेरा नामांकन पत्र उठा लिया वापस, मैं संगठन का आदमी हूँ, मैरे पास माइनोर्टी जिलाद्यक्ष का पद है, डी-सी-सी में सेकेटरी भी हूँ, फिर मैंने कॉंग्रेस के जो अपने परत्याक्षी है, रामचंदर जी चोधरी, उनके बक्ष में मेरा फारम उठा लिया, मौम्मद असलम पठान, जिलाद्य एक्ष अलप्शंकर कांग्रेस अजमेर